नमस्कार विद्यार्थियों, हम भक्त कवि सूरदास जी को पढ़ रहे थे स्नातक प्रथम वर्ष में हिंदी साहित्य के अंतर्गत। इससे पूर्व के वीडियो में हमने भ्रमर गीत परंपरा पर बात की थी। भ्रमर गीत किसे कहते हैं और इसका नाम भ्रमर गीत क्यों पड़ा इत्यादि। आज हम सीधे सीधे उन पदों का अनुशीलन करेंगे, उन पदों का अनुवाद भावार्थ देखेंगे जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल किए गए हैं। श्री कृष्ण का वचन उद्धव प्रति, यानी जब श्री कृष्ण उद्धव को ब्रज में भेजते हैं तो किस प्रकार उन्हें क्या संदेश देते हैं, उसी का चित्रण इस पद में देखने को मिलेगा। राग सारंग है। पहले करी परिणाम नंद सो समाचार सब दीजो, ओ वहाँ वृषभानु गोप सो जाय सकल सुधि लीजो। श्री दामा आदिक सब ग्वालन मेरे हुतो भेंटियो, सुख संदेश सुनाए हमारो गोपिन को दुख मेटियो। मंत्री इक बन बसत हमारो ताही मिले सुख पाइयो, सावधान हुए मेरे हुतो ताही साथ ताही माथ नवाइयो। सुंदर परम किशोर वय क्रम चंचल नयन विशाल, कर मुरली सिर मोर पंख पीताम्बर उर बनमाल। जनी डरियो तुम सघन बनन में ब्रज देवी रखवार, वृंदावन सो बसत निरंतर कभू न हो नियार। उद्धव प्रति सब कही श्यामजू अपने मन की प्रीति, सूरदास कृपा करी पौए पठवे यह सकल ब्रज रीति। तो विद्यार्थियों, हम जब भी किसी काव्यांश की व्याख्या करते हैं तो काव्यांश का एक निश्चित काव्यांश या गद्यांश की व्याख्या का एक निश्चित प्रारूप होता है। सबसे पहले हमें संदर्भ बताना होता है। संदर्भ के अंतर्गत हम उस कवि का नाम और उस कृति का नाम बताते हैं जिस कृति से उस काव्यांश को लिया गया है। तत्पश्चात प्रसंग में हम उस विशेष बात का उल्लेख करते हैं जो विशेष बात उस काव्यांश में या गद्यांश में चित्रित की गई है। कठिन शब्दों का अर्थ बता के हम व्याख्या में पंक्ति का, प्रत्येक पंक्ति का क्रमानुसार अर्थ बताते हुए भावानुवाद करते हैं, व्याख्या करते हैं। और विशेष में हम कला पक्ष के संबंध में बात कर सकते हैं कि भाषा कौन सी है, किन अलंकारों का प्रयोग किया गया है, छंद कौन से हैं, शब्द शक्ति इत्यादि। तो यहाँ हम संदर्भ की बात करें विद्यार्थियों, तो संदर्भ हमारा संपूर्ण सूरदास के जितने भी पद हमारे पाठ्यक्रम में शामिल किए गए हैं सब में एक समान ही रहने वाला है कि प्रस्तुत काव्यांश सूरदास द्वारा रचित सूर सागर के भ्रमर गीत अंश से उद्धृत है, जिसका संपादन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा भ्रमर गीत सार नाम से किया गया है। प्रसंग विद्यार्थियों अलग अलग पद में जो अलग बात होगी हमें उसी का चित्रण करना होगा। तो इस काव्यांश के प्रसंग की अगर हम बात करें तो इस काव्यांश में कृष्ण ने उद्धव को ब्रज भेजने से पूर्व किस प्रकार अपना संदेश दिया है, ब्रज में जाकर उन्हें क्या करना है इत्यादि का वर्णन देखने को मिलेगा। पहले करी प्रणाम नंद सो समाचार सब दीजो। तो श्री कृष्ण उद्धव को कहते हैं कि सबसे पहले तुम जाकर नंद बाबा को मेरा प्रणाम करना और उन्हें सारे समाचार दे देना। ओ वहाँ वृषभानु गोप सो जाय सकल सुधि लीजो। सुधि का आशय भी समाचार से ही है कि उसके पश्चात तुम ब्रज में जाकर सभी जो मेरे साथी हैं, ग्वाले हैं, उन ग्वालों से मिलना और उनके सुख समाचार ले लेना। श्री दामा आदि सब ग्वालन मेरे हुतो भेंटियो। श्री दामा इत्यादि जो भी मेरे साथी ग्वाले वहाँ पर तुम्हें मिलेंगे, सबसे तुम्हें प्रेम पूर्वक भेंट करनी है। सुख संदेश सुनाए हमारो, गोपिन को दुख मेटियो। वहाँ जाकर सबको मेरा सुख संदेश सुनाना, अर्थात वहाँ जाकर तुम मेरी कुशल क्षेम बताना कि श्री कृष्ण मथुरा में कुशलता से हैं, बिल्कुल सुखी हैं, आराम से हैं। गोपिन को दुख मेटियो। कदाचित मेरा सुख संदेश सुनकर गोपियों का जो असीम दुख है वह कम हो जाए या मिट जाए। मंत्री, यहाँ मंत्री के स्थान पर विद्यार्थियों मित्र होना चाहिए कि मित्र एक बन बसत हमारो, ताही मिले सत सखु सुख पाइयो। सचू के स्थान पर सुख कर दीजिए कि सुख पाइयो। ऐसा कहा जाता है विद्यार्थियों कि जब श्री कृष्ण ब्रज छोड़कर मथुरा में चले गए थे तो उनकी जो परम मित्र है राधा, वह श्री कृष्ण का रूप धारण करके वन में निवास करने लगी थी। जिस प्रकार श्री कृष्ण मुरली बजाते थे, वही राधा भी मुरली बजाने लग गई थी, पीले वस्त्र धारण करती थी और सर पर उसने मोर का मुकुट धारण कर लिया था। तो इसी बात का चित्रण हमें यहाँ देखने को मिल रहा है। तो उद्धव को कहते हैं कृष्ण, मित्र एक बन बसत हमारो, कि मेरा जो एक अभिन्न मित्र राधा है वह जंगल में निवास करती है। ताही मिले सुख पाइयो, कि वह इतनी अच्छी है कि तुम उससे मिलकर अवश्य ही सुख को प्राप्त करोगे। सावधान हुए मेरे हुतो ताही माथ नवाइयो। माथ यानी माथा, नवाइये झुकाना, माथे झुकाने से आशय है झुककर प्रणाम करना। तुम सचेत सावधान होकर मेरी तरफ से मेरी अभिन्न मित्र राधा को माथा झुकाना, प्रणाम करना। सुंदर परम किशोर वैक्रम चंचल नयन विशाल, कर मुरली सिर मोर पंख पीताम्बर उर बनमाल।
अब इन पंक्तियों में राधा की सुंदरता का चित्रण किया है कृष्ण ने कि राधा कैसी है, सुंदर परम, वह बहुत ही सुंदर है। किशोर वैक्रम, आयु में कैसी है वह, किशोरावस्था में है। विद्यार्थियों, 12 वर्ष से लेकर 18 वर्ष तक की जो उम्र है वह किशोरावस्था मानी जाती है। तो यहाँ राधा की उम्र क्या बताई है कि वह किशोरी है अभी। चंचल नयन विशाल, और उसके नेत्र कैसे हैं, विशाल और चंचल हैं। कर मुरली, हाथों में उसकी बांसुरी है। सिर मोर पंख, सिर पर उसने मोर की पंखों का, मोर पंखों का मुकुट धारण किया हुआ है। पीताम्बर, अंबर से आशय है कपड़े। अब उसने कपड़े कैसे धारण किए हुए हैं, पीले रंग के वस्त्र धारण किए हैं। उर यानी हृदय पर, वक्षस्थल पर वनमाल, और हृदय पर वनमाल यानी वनों में जो विविध प्रकार के पुष्प खिलते हैं उन पुष्पों से बनी हुई माला उसने धारण की हुई है। जनी यानी मत, नहीं के अर्थ में आता है जनी ब्रज भाषा में। जनी डरियो तुम सघन बनन में ब्रज देवी रखवार, कि ब्रज का जो सघन वन है, सघन जंगल है, उसमें जाने से तुम बिल्कुल भी मत डरना। क्यों मत डरना? ब्रज देवी रखवार, क्योंकि ब्रज में ब्रज देवी सदा ही उसकी रक्षा करने वाली है। वृंदावन सो बसत निरंतर कभू न हो नियार, यानी नियार से आशय है दूर हो जाना, कि यह जो ब्रज देवी है वह निरंतर ही वृंदावन में ही रहती है, वह कभी भी इससे दूर नहीं जाती है। तो तुम्हें बिल्कुल भी डरने की आवश्यकता नहीं है, तुम उस घने जंगल में प्रवेश करो तो भी बिल्कुल भी मत डरना। उद्धव प्रति सब कही श्यामजू अपने मन की प्रीति। इस प्रकार श्यामजू यानी श्री कृष्ण ने अपने मन का जो प्रेम था, जो नंद बाबा के प्रति था, जो अपनी परम प्रिय राधा के प्रति था, गोपियों के प्रति था, अपने साथी ग्वालों के प्रति था, वह समस्त प्रेम श्री कृष्ण उद्धव को अच्छे से बता देते हैं। सूरदास कृपा करी पठये, पठये यानी भेजना, यह सकल ब्रज रीति। इस प्रकार सूरदास जी वर्णन करते हैं कि कृष्ण ने समस्त ब्रज रीति समझाकर उद्धव को ब्रज में भेज दिया। अब विशेष की अगर हम बात करें विद्यार्थियों, तो जिस प्रकार हमें एक बात हमेशा ही ध्यान रखनी है कि प्रस्तुत काव्यांश सूर, सूरदास द्वारा रचित सूर सागर के भ्रमर गीत प्रसंग से अवतरित है, उसी प्रकार हमें ये भी ध्यान रखना है कि इसमें हर आपको क्या है, भाषा ब्रज ही मिलेगी। सूरसागर ब्रज भाषा में रचित है।
तो भाषा ब्रज है और पद शैली है। राग यहाँ अलग अलग पदों में अलग अलग राग हैं जो दिए गए हैं। अगर आपको याद रहते हैं तो आप उसका उल्लेख विशेष के अंतर्गत कर दीजिए और नहीं याद रहता है तो कोई बात नहीं, आप पद शैली बता दीजिए, आप ब्रज भाषा बता दीजिए, जो विशेष बात आपको यहाँ मिल रही है इस काव्यांश में उसका उल्लेख कर दीजिए और कतिपय अलंकारों का प्रयोग इसमें आएगा तो उन अलंकारों को यहाँ वर्णित कर दीजिए। तो इतना भी आपके लिए काफ़ी होगा। हाँ, आप यहाँ ये बता सकते हैं कि किस प्रकार श्री कृष्ण के मथुरा चले जाने पर राधा श्री कृष्ण का रूप धारण करके जंगल में रहने लगी थी। इस बात का उल्लेख भी आप विशेष के अंतर्गत कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में विद्यार्थियों इतना ही। अगला जो पद है हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में इस पर बात करेंगे। धन्यवाद।